आईसी स्टूडेंट्स बहुत ध्यान देंगे क्योंकि आईसी के बुक्स में मेजर्स टू रिमूव पॉवर्टी के रीजंस लिखे हैं, कैटेगराइजेशंस नहीं लिखे। सिर्फ गवर्नमेंट के पॉवर्टी एलिविएशन प्रोग्राम्स जो हैं, that is सीपप, TRYSEM, Jawahar Rozgar Yojana and many more. So ये प्रोग्राम्स गवर्नमेंट ने चलाए जिसमें अगेन इतनी बदमाशी हुई, अगर आपको ट्राइसम में एनरोलमेंट मिला, training rural youth for self employment, तो जो भी सेंटर डिजाइन किया गया जहां पे आपको एजुकेशन दी जाएगी, वहां का टीचर दस हजार रुपए गवर्नमेंट से लेता है, तीन हजार रुपए में अपना असिस्टेंट हायर कर देता है और वहां पे वो आकर भेलपूरी बनानी सिखाता है, कोई स्किल डेवलप नहीं कर पाता। शायद बच्चों मैं कुछ लिखने जा रहा हूं स्क्रीन पे, आपने नाम सुना होगा, इस कंपनी का नाम सुना है आपने? Bosch. It's a German company. Micro Bosch company India में फेमस पता है किस चीज से हुई? आपकी वो टू व्हीलर में एक प्लग होता है जिससे करंट पास होता है पिस्टन से इंजन में, पिस्टन तो इंजन का पार्ट होता है, बाकी व्हीकल में वो स्पार्क प्लग बनाते हैं। उसके बाद इन्होंने डीजल पंप बनाना स्टार्ट किया जो गाड़ी में डीजल को इंजन तक पहुंचाता है, मतलब काफी इंपॉर्टेंट डिवाइसेस। तो इन्होंने क्या फील किया बॉश वालों ने इंडिया में कि हमको टेक्निकली ट्रेंड वर्कर्स इंडिया में कम मिलते हैं, बीटेक किए हुए तो ढेर सारे हैं, बट बीटेक वाले उस लेवल का काम करेंगे नहीं क्योंकि उनके पिताजी ने दस लाख रुपए फीस दी IT में। तो हमको ऐसा पर्सन चाहिए जो बहुत ज्यादा पढ़ा लिखा ना हो और टेक्निकल स्किल उसके अंदर हो। तो इलाहाबाद सिटी में भी दो चार स्कूल्स हैं जहां पे बॉश के ट्रेनिंग सेंटर्स हैं और वहां पे वो पर्टिकुलरली जो लोग अनप्रिविलेज्ड क्लास से आते हैं उनको ट्रेन करते हैं फ्री में, कोई फीस नहीं लेते, किट देते हैं, अपनी ड्रेस देते हैं और पढ़ाते हैं। तीन चार छह महीने का कोर्स होता है, कम्युनिकेशन स्किल्स स्ट्रॉन्ग करते हैं, टेक्निकल स्किल्स स्ट्रॉन्ग करते हैं आपकी, और फिर लोगों को हायर कर लिया जाता है। तो वो बच्चा जो प्रैक्टिकली शायद कल को भीख मांगता या रिक्शा चलाने के लायक भी ना होता, बॉश ट्रेनिंग सेंटर से उसने ट्रेनिंग की तो कम से कम बीस से पच्चीस हजार रुपए महीने का उसको एम्प्लॉयमेंट मिल गया क्लास ट्वेल्थ के बाद, क्योंकि अट्ठारह साल से कम में तो कोई रेगुलर एम्प्लॉयमेंट इंडिया में दे नहीं सकता। As per law age of majority contract करने के लिए मिनिमम अठारह साल चाहिए। तो आपने तीन साल पच्चीस तीस हजार रुपए महीने की जॉब कर ली, फिर ये कंपनी से टाइप करके आपको एक part time distance learning BTech program कराते हैं। आपकी पढ़ाई कॉलेज में होगी हफ्ते में दो दिन और बाकी स्किल्स आप फैक्ट्री में सीखेंगे। तो आप सात आठ साल के अंदर टेक्निकली ट्रेंड आप एक इंजीनियर भी हो गए, फिर आपको हाई लेवल पे प्रमोट करते हैं। तो ठीक है, आपका टाइम जीवन में थोड़ा दो तीन साल ज्यादा लग गया, बट अगर आपका पढ़ने का मन नहीं था या पेरेंट्स अफोर्ड नहीं कर सकते फीस, इन सेंटर्स के थ्रू आप अपना इकोनॉमिक प्रोफाइल स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। ऐसा एक सेंटर आपको प्रयागराज सिटी में जो मिलेगा वो एक स्कूल है, नाम मेरे को नहीं याद आ रहा, क्या नाम है भाई, It is near Telirganj, I am not getting the exact name. तो प्रयागराज सिटी में तेलियरगंज में एक स्कूल है, वहाँ पे प्रोग्राम चलता है बेसिकली बॉश वालों का। तो कुछ साल पहले I happen to visit there, तो मैंने देखा, पूछा उनके टीचर से, भाई व्हाट इज दिस? तो कह रहे सर ये बॉश का हम प्रोग्राम चलाते हैं। मैंने कहा अरे तो बहुत बढ़िया है, समझ में आ गया। तो आपके स्कूल में भी ऐसे प्रपोजल्स आते रहते हैं फ्रॉम द प्राइवेट पार्टीज, और यूनिवर्सिटीज इंडिया में इसमें बहुत आगे हैं। प्राइवेट यूनिवर्सिटीज में इंटेल ने अपनी लैब सेटअप कर ली है, माइक्रोसॉफ्ट ने अपनी लैब सेटअप कर ली, चैट जीपीटी ने अपनी लैब सेटअप कर ली, फेसबुक ने अपनी लैब सेटअप कर ली, कि हम बच्चों को बीटेक प्रोग्राम में जो आप कबाड़ सिलेबस बीटेक का पढ़ा रहे हैं, जो दादाजी के टाइम पे ही एक्सटिंक्ट हो चुका है, उसके साथ साथ हम वो पढ़ाएँगे जिससे लोगों को मार्केट में जो जरूरत है वो एटलीस्ट मिल जाए। Got it clear? तो अभी जैसे हमारे इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में एक यूनाइटेड यूनिवर्सिटी है, ठीक है, प्राइवेट यूनिवर्सिटी नहीं है, थोड़े टाइम में अच्छी हो जाएगी। तो इनका जो BTech programme in computer science है, कोलैबोरेशन इज विद आईबीएम। तो आईबीएम जिस लेटेस्ट टेक्नोलॉजी पे काम कर रहा है, बच्चे चार साल में उसी को सीख जाएँगे। आईआईएम अगर आज क्रिप्टो करेंसी अपने फाइनेंस के सिलेबस में नहीं लाता, ब्लॉकचेन नहीं लाता, तो क्या लोग एम्प्लॉयड होंगे? लोगों को एम्प्लॉयमेंट नहीं मिलेगा। तो इसलिए ये सब चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। सो जीडीपी ग्रोथ अगर होगा तो ऑब्वियस सी बात है poverty levels will go down. Then distribution of income, sir ये कैसे हो सकता है? जो poor sections of the society हैं उनकी इनकम थोड़ी ज्यादा करें और जो rich income of the society है उनकी इनकम को थोड़ा नीचे रखा जाए। How this could be done? Fiscal measures और लेजिस्लेटिव मेजर्स का मतलब क्या हुआ? तो ये फिस्कल पॉलिसी होती क्या है बच्चों, ध्यान से मेरी बात सुनिएगा। गवर्नमेंट की जो इकोनॉमिक पॉलिसी होती है उसमें दो बातें आती हैं, एक होती है फिस्कल पॉलिसी और एक होती है मॉनेटरी पॉलिसी। रईसों से टैक्स ज्यादा मतलब आप लोगों से, और गरीबों से टैक्स कम मतलब मेरे से। इन बातों का जिक्र जिन पॉलिसीज में किया जाता है they are called as fiscal policy. बस इलेवेंथ क्लास के लिए अभी आप इतना समझ लीजिए, बाकी ट्वेल्थ में पढ़ेंगे। देश में बिजनेसमैन के पास आइडिया तो है बट कमी पैसे की है। गवर्नमेंट अगर चीपर रेट ऑफ इंटरेस्ट पे फंडिंग कर दे तो पैसे की कमी भी खत्म हो जाएगी। वो स्टार्टअप आइडिया लेकर एम्प्लॉयमेंट देगा लोगों को और देश तरक्की करेगा। तो आरबीआई नोट छापेगा और ऐसे नीडी बिजनेसमैन को देगा जिनको डेलिबरेटली पैसे की जरूरत है। तो when we have a policy where more money through printing और borrowing will be going to the market is known as what? Monetary policy. और जब भारत सरकार को लग रहा है भाई मार्केट में पैसा बहुत ढेर सारा है, इसको रोकना है, तो बैंक को इंस्ट्रक्शन देंगे कि रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ा दो, रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ जाएगा, अपने आप लोग लोन लेने नहीं आएँगे। तो जब मनी सप्लाई की बात करते हैं, policy is called as monetary, taxation की बात करते हैं, policy is called as fiscal. तो गरीबों को ज्यादा लोन देंगे, कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे लोन देंगे। वो गवर्नमेंट की स्कीम्स आप सुनते होंगे, वो हर इंसान को उसका घर दे दिया जाए, पता नहीं क्या नाम है स्कीम का, भूल रहा हूं, भी आ जाएगा।
तो अगर आप बीपीएल सेक्टर को बिलोंग करते हैं और 10 लाख रुपए तक का आपको घर खरीदना है, EWS, economically weaker section of the society, rate of interest is 5%। But अगर मेरे को या आपको घर खरीदना है जो बीपीएल में नहीं आते हैं और हमारा घर 1 करोड़ का है, rate of interest is 9.5%। Is that clear? तो गरीब लोगों से रेट ऑफ इंटरेस्ट भी हम कम लेंगे और रईसों से रेट ऑफ इंटरेस्ट भी ज्यादा लिया जाएगा। बात समझ में आ गई? तो रेट ऑफ इंटरेस्ट की बात कर रहे हैं ना भाई, तो कौन सी पॉलिसी आई? मॉनेटरी पॉलिसी। समझ में आ गया? जो लोग ज्यादा कमाते हैं collect 30% tax from them, जो कम कमाते हैं collect 10% tax from them. It is monetary policy. तो ये लेजिस्लेटिव मेजर्स क्या हुए सर? फिस्कल समझा दिया, मॉनेटरी समझा दिया। अभी हमारे प्रयागराज सिटी में एक हुआ करते थे बड़े बाहुबली टाइप के, गए थे अस्पताल चेकअप कराने, पोस्टमार्टम होके लौटा है। गॉट it clear? बाकी गूगल कर लीजिएगा, पता लग जाएगा। तो उनकी काफी हथियाई हुई प्रॉपर्टीज थी। तो योगी जी ने मेरे को फोन किया, सर क्या करें, जो हमारे चीफ मिनिस्टर हैं यूपी स्टेट के प्रेजेंटली। तो मैंने कहा एक काम करिए, वहां पे कुछ घर बनवा दीजिए और गरीबों को दे दीजिए। तो योगी जी ने कहा ठीक, एक घर की लागत आएगी लगभग 10 लाख, कितनी? 3.5 लाख रुपए सेंट्रल गवर्नमेंट देगी और 6.5 लाख रुपए स्टेट गवर्नमेंट देगी। ये 10 लाख रुपए का घर गरीब लोगों को दिया जाएगा बिना रेट ऑफ इंटरेस्ट के, और उनको 20 साल में ईएमआई के थ्रू 10 लाख रुपए सरकार का वापस करना है। तो एक महीने की ईएमआई 3-4 हजार रुपए भी नहीं आएगी मुश्किल से। Is that understood? अब लोग कितने बदमाश हैं हिंदुस्तान में, इस घर पे खुद नहीं रहेंगे, रहेंगे भाई झुग्गी झोपड़ी में, जहां पे सुअर के साथ टेंजेंट बनाते हैं अपने पूरे शरीर का, और ये किराए पे दे देंगे। इतने कलाकार हैं लोग तो, तो लोग भी तो कम बदमाश नहीं है ना यहाँ के। सरकार मेजर ला रही है आपका अपग्रेडेशन, नहीं नहीं नहीं, हम तो नाली कीड़े हैं, वहीं रहेंगे हमेशा, हमको वही अच्छा लगता है, बड़ी बढ़िया बदबू आ रही है, हमको एसआरके का परफ्यूम लगाना ही नहीं है। तो यहाँ सबसे बड़ी समस्या लोगों के मेंटल माइंडसेट पे। समझ में आ गई बात? सरकार स्कॉलरशिप दे रही है स्टूडेंट को कि वो ज्यादा अच्छी पढ़ाई लिखाई कर रहा है, स्कॉलरशिप से आईफोन खरीद लिए। अरे भैया किताब कॉपी खरीदो, टैबलेट खरीद लो, कंप्यूटर खरीद लो, नहीं मोबाइल खरीदेंगे पबजी खेलने के लिए, और फिर सब्जी ठेला लगा लेंगे। तो basic problem is in the mindset. Problem बात गई। ईयर्स अगो मेरी शादी हो चुकी थी, मेरे पापा ने बोला चलो आप विदेश घूम के आते हैं। मैंने कहा, कहना सब दुबई जा रहे हैं, हम भी दुबई चलेंगे। मैंने कितना खर्चा होगा? कहना लगभग 4 लाख रुपए। तो मैंने कहा मेरा 1 लाख दे दीजिए, आप, आपकी पत्नी और आपकी बहू, ये लोग घूम के चले आइए। कह रहे तुम नहीं चलोगे? मैंने नहीं, मैं म्यूचुअल फंड में पैसा लगा दूंगा। क्या करूंगा, वही गार्डन, वही पार्क, यही सब मिलता है। सिर्फ मुंह निकाल के फोटो खिंचा लोगे, अपलोड कर दोगे फेसबुक पे, 4 लोग लाइक और कमेंट कर देंगे, एक हफ्ते बाद सब भूल जाएंगे। तो हिंदुस्तानी तो दिखावे में बेचारा मारा जा रहा है। मेरी साड़ी उसकी साड़ी से सफेद कैसे? अरे वो टाइट से धोया है और तुम सर्फ एक्सेल से धोए हो, टाइट ज्यादा साफ करता है। मैं तो नहा भी लेता हूं कभी कभी टाइट से। चलिए, combating poverty through population control competition चल रहा है। शर्मा जी 11 बच्चा पैदा किया, हम 14 पैदा करेंगे, 12 पैदा करेंगे। तो पहले लोगों के बच्चे भी कुत्ते बिल्ली की तरह हुआ करते थे, झौवा भर। आज हम दो हमारे दो। तो इसको तो मैं मानता हूं कि ठीक है, ये थोड़े से उन लोगों में ज्यादा लॉजिक चलता है जो थोड़े बैकवर्ड होते हैं। पुअर नहीं बोलूंगा, पुअर तो होता ही नहीं कोई भी। छह बच्चा पैदा कर लिए, क्यों? बच्चा भगवान का प्रारूप है। अरे मूर्ति मिलती है चार सौ रुपए गणेश जी की, वो लगा लो, ज्यादा अच्छा प्रारूप है। Is that understood? Helping hand हो जाएगा। अरे हेल्पिंग हैंड तो बारह पंद्रह साल बाद होएगा, अभी आपको उसकी पूरी बॉडी को हेल्प करना पड़ेगा। खोपड़े में बात गई कि नहीं गई? तो इसीलिए पॉपुलेशन कंट्रोल मेजर्स लगाए गए, लेट मैरिज एंड ऑल, ताकि बच्चे कम से कम पैदा हो। अब खैर लोगों को अकल आ चुकी है। पुराने जमाने में क्या था, एक लैंडलाइन फोन होता था। आज माँ बाप जानते हैं अगर छह बच्चा पैदा किए नौ लाख रुपए खर्चा तो तुरंत। सर कैसे? एक आईफोन डेढ़ लाख का है, छह आईफोन खरीदना पड़ेगा नौ लाख का। What it? Other measures जिससे पुअर्स की क्वालिटी ऑफ लाइफ बढ़ जाए। अभी एक हाउसिंग बेनिफिट दिया था, एक गवर्नमेंट की उज्ज्वला योजना आई थी। क्या योजना थी? सबके सिर के ऊपर एलईडी लाइट लगा देंगे? नो, फ्री में सिलेंडर गांव वगैरह में दिए जाएंगे ताकि लोग जो पाइप से फूकते रहते हैं, अस्थमा की बीमारी होती है, वो बीमारी कम हो जाए। तो गवर्नमेंट को टैक्स के पैसे से इन बीमार लोगों को फीड ना करना पड़े। वो कलाकार लोग हैं भयंकर टाइप के, एकदम सिलेंडर लेके बेच दिया हलवाई को। नहीं, इतने बदमाश टाइप के लोग हैं, इतने बदमाश है, मन करता है एकदम कायदे से कान के नीचे दो दो कंटाप लगाओ सबको। लॉजिक समझ में आ गया? लॉजिक समझ में आ गया। अभी अगर गवर्नमेंट बोल दे कि गरीब अगर मरेगा तो जो तीस चालीस किलो लकड़ी होती है फ्री में मिलेगी, तो पता है क्या करेंगे?
यस।
फ्री में लकड़ी लेके उसको बेच देंगे और कहेंगे हमको गंगा जी में बहा देना। ऐसे ऐसे टाइप के लोग हैं यहाँ पे। ठीक, तो people understood what are the broad measures चल रहे हैं। फिर एक एक करके इनके मेजर्स हम अगले लेक्चर में पढ़ेंगे। करेक्ट? चलिए, that's all for today children.